Hello everyone, I am Priyankkaa Gaur. Welcome back to my channel Learning with Pace. तो आज हम बात करेंगे जोसेफ एडिसन के बारे में। इनका लाइफ स्पैन है from sixteen seventy two to seventeen nineteen. Joseph Addison Whig supporter थे, है ना। कई बार क्या होता है ना कि पॉलिटिकल पार्टीज पूछ ली जाती हैं कि ये विग को सपोर्ट करते थे या टोरीज को सपोर्ट करते थे। साथ ही साथ जब आपको ये पता चल जाता है कि कोई स्पेसिफिक राइटर किस पार्टी को सपोर्ट करते थे तो उससे हमें आइडियोलॉजी पता चल जाती है उस राइटर की, ठीक है। जोसेफ एडिसन एक ड्रामेटिस्ट थे, एसेइस्ट थे एंड एक पोइट भी रहे हैं, साथ ही साथ ये पॉलिटिशियन भी रहे हैं। फाइन। और इन्होंने कुछ एक कॉमेडीज भी लिखी हैं। जोसेफ एडिसन से ना जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ऊपर ऊपर से पूछा जाता है, ज़्यादा डिटेल में नहीं पूछा जाता। और अगर इनसे कोई क्वेश्चन आता है या तो ये पूछ लिया जाएगा कि ये वर्क जोसेफ एडिसन का है या नहीं है, मतलब आपको ये बताना है, या फिर ये पूछ लिया जाएगा कि इन्होंने कौन सी पीरियोडिकल में रिचार्ड स्टील के साथ कोलैबोरेट किया, वो पीरियोडिकल कब आई, कब बंद हुई, उसमें कितने ऐसे जोसेफ एडिसन ने लिखे थे, ऐसी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। फाइन। जोसेफ एडिसन जो थे ये वही इंसान है जिन पर अलेक्जेंडर पोप ने सटायर किया था और अलेक्जेंडर पोप ने जोसेफ एडिसन को स्पोरस कहकर बुलाया था। लेकिन किस वर्क में बुलाया था? पोप ने एक एपिस्टल लिखा था अपने फ्रेंड डॉक्टर आर्बुथनोट को। उस एपिस्टल का नाम है an epistle to doctor Arbuthnot, और इन्होंने इसमें जोसेफ एडिसन को स्पोरस कहकर बुलाया था। ये वही जोसेफ एडिसन है जिस पर अलेक्जेंडर पोप ने सटायर किया था। फाइन। इन्होंने सोलह सौ पचानवे में एक पोअम लिखी थी, ठीक है। पोअम का नाम क्या है? A poem to his majesty. ये पोअम इन्होंने किसके लिए लिखी? ये पोअम इन्होंने डेडिकेट की थी विलियम the third के लिए, जिसे हम विलियम ऑफ ऑरेंज भी कहते हैं। तो ये पोअम इन्होंने सोलह सौ पचानवे में लिखी थी, a poem to his majesty William third के लिए। इस पोअम को काफी ज्यादा अप्रिशिएट किया। और ये पोअम किसने पढ़ी? एक हैलीफैक्स थे जिनका नाम था चार्ल्स मोंटेग।
ये कौन थे? ये एक हैलीफैक्स थे, ये एक पोजीशन होती है, ठीक है। चार्ल्स मोंटेग ने इस वर्क को पढ़ा, a poem to his majesty. Fine. Charles Montagu को ये पोएम बहुत ही ज़्यादा पसंद आई और इसके बाद चार्ल्स मोंटेग ने जोसेफ एडिसन को एक अंडर सेक्रेटरी की जॉब प्रोवाइड कर दी थी, जो कि एक गवर्नमेंट ऑफिशियल जॉब थी। इसके बाद जोसेफ एडिसन ने सोलह सौ सत्तानवे में एक पोएम और लिख डाली, the piece of Ryswick. अब ये पोएम भी बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी और इस पोएम में इन्होंने क्या लिखा था? इस पोएम में भी इन्होंने विलियम थ्री के रूलिंग पीरियड को अप्रिशिएट किया था। So Joseph Addison wrote the Peace of Ryswick in sixteen ninety seven and he appreciated the statesmanship of William the third. अब क्या हुआ, इस पोएम को सभी लोगों ने पढ़ा, खासकर जो विग सपोर्टर थे, क्योंकि इन्होंने इसमें विग पार्टी की आइडियोलॉजी को भी बताया था। अब जितने भी विग सपोर्टर्स थे जो अच्छे लेवल पर थे, पॉलिटिशियंस जो थे, उन्होंने क्या किया कि इस वर्क के बाद जोसेफ एडिसन को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया और फिर विलियम the third ने इनकी पेंशन बांध दी थी। इस वर्क के बाद इनको कितनी पेंशन मिली थी? Three hundred pounds per year. कितनी? Three hundred pounds per year. अब सोचिए उस टाइम पर थ्री हंड्रेड पाउंड्स कितने होते थे, राइट? तो three hundred pounds per year इनको ये सिक्सटीन नाइंटी सेवन में पेंशन मिलने लगी थी, लेकिन ये पेंशन बंद हो गई थी सेवनटीन ज़ीरो टू में। रीजन क्या था? साफ साफ है, विलियम थर्ड ने इनकी सिक्सटीन नाइंटी सेवन में पेंशन बांधी, सेवनटीन ज़ीरो टू में इनकी पेंशन बंद हो गई थी। Reason being William the third died that year, तो इसीलिए इनकी ये पेंशन अमाउंट जो थी वो यहाँ पर बंद कर दी गई थी। अब इन्होंने चार्ल्स मोंटेग जो थे इनके लिए एक वर्क लिख डाला, जिसकी वजह से चार्ल्स मोंटेग बहुत खुश हुए और चार्ल्स मोंटेग ने इनके चार्ल्स मोंटेग इनके पैट्रन बन गए थे। तो उस वर्क का नाम क्या है जो इन्होंने चार्ल्स मोंटेग के लिए लिखा था? उस वर्क का नाम है विलियम्स पीस। ये किसको इन्होंने डेडिकेट किया? He dedicated this work to Charles Montagu. इन्होंने टू मिस्टर ड्राइडन करके एक वर्क लिखा जिसमें इन्होंने ड्राइडन को प्रेज किया और ड्राइडन को इन्होंने एज अ ब्रदर रेफर किया। मतलब क्या बोला इन्होंने? ओ my brother, ऐसे करके इन्होंने रेफर किया था ड्राइडन को, ड्राइडन को इन्होंने प्रेज किया था। इसी के साथ साथ इन्होंने, I think मुझे इसको इरेज कर देना चाहिए, अब इन्होंने सेवनटीन ज़ीरो सेवन में सेवनटीन ज़ीरो सेवन में एक वर्क लिखा था जिसको उतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं मिली थी। उस वर्क का नाम था रोजामंड। और कई जगह पर आप इसकी ये स्पेलिंग भी देख सकते हो, कई जगह पर रोजामंड और कई जगह पर रोजामोंड, ऐसे करके आपको मिलेगा। दोनों ही करेक्ट है, इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ये वर्क इनका उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ था जितना जोसेफ एडिसन ने सोचा था। फिर इन्होंने सेवनटीन थर्टीन में एक ऐसा वर्क लिख डाला जिससे ये फिनेंशियली काफ़ी सिक्योर हुए थे और उस वर्क के बाद इन्हें इंटरनेशनली जाना जाने लगा था। हालांकि आज की बात करें तो आज वो वर्क नहीं पढ़ा जाता, बट जब वो वर्क आया था तब उसकी बहुत ज़्यादा बुक्स छपी थी और बहुत लोगों ने पढ़ा था। उस वर्क का नाम क्या है? Cato a tragedy. Cato a tragedy जो इन्होंने कब लिखी थी? सेवनटीन थर्टीन में लिखी थी। फिर इन्होंने सेवनटीन सेवनटीन में एक वर्क लिखा the drummer. ये एक कॉमेडी थी। इन्होंने लिखने की कोशिश की थी अच्छी comedy, it was total failure. मतलब इनके सारे जो हार्ड वर्क थे वो हार्ड वर्क बिल्कुल वेन में चले गए, क्योंकि ये जो कॉमेडी थी the drummer ये बिल्कुल भी पॉपुलर नहीं हुई। लोगों ने ना इसे पढ़ा, ना इनको इससे कुछ ऐसा आ, मतलब इनकी जो एक पोजीशन थी वो हाई हुई, ऐसा कुछ नहीं हुआ। हालांकि इनका जो ये वर्क था ना कैटो और ट्रेजेडी, ये बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। और जोसेफ एडिसन का अगर कोई वर्क सबसे ज़्यादा फेमस हुआ है वो यही है कैटो और ट्रेजेडी, जिनकी वजह से इन्हें जाना जाता है। फाइन। फिर इन्होंने the campaign एक वर्क लिखा। The campaign इन्होंने किसके लिए लिखा? ये इन्होंने लिखा था ड्यूक ऑफ मार्लबोरो। ठीक है, ये कौन थे? इनका नाम था जॉन चर्चिल। क्या नाम था इनका? जॉन चर्चिल। दोबारा से लिख देती हूँ मैं, राइटिंग शायद साफ नहीं दिख रही है। ओके, जॉन चर्चिल के लिए इन्होंने लिखा the campaign, जो कि ड्यूक ऑफ मार्लबोरो थे। जॉन चर्चिल किटकैट क्लब के मेंबर थे। अब आइए जानते हैं किटकैट क्लब के मेंबर कौन थे, क्योंकि किटकैट क्लब के मेंबर जोसेफ एडिसन भी थे और यहां से भी जोसेफ एडिसन को लेकर क्वेश्चन आ सकता है। किस तरीके का क्वेश्चन आ जाएगा? देखिए क्या होता है ना, जब कहीं पर दो या तीन, दो तीन, नोट दो तीन, एक्चुअली चार से ज़्यादा अगर मेंबर्स होते हैं ना, तो ज़्यादातर फिर क्वेश्चन क्या आता है कि आपको ओड वन आउट करना पड़ता है। मतलब आपको क्या कर देंगे, एक क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा कि किटकैट क्लब के कौन कौन मेंबर हैं, फिर आप आपको उसमें से टिक करना पड़ेगा एक, या फिर ये आ जाएगी इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा मेंबर है जो किटकैट क्लब का मेंबर नहीं था, राइट। तो ऐसे आपको डिस्कार्ड करना पड़ेगा। तो किटकैट क्लब ये एक्चुअल में था क्या? ये जो क्लब था इसमें सभी विग सपोर्टर्स थे। जैसे हमने स्क्रिबलैरिस क्लब देखा था ना, वैसे ही ये एक क्लब किटकैट क्लब जिसमें सारे ही विग सपोर्टर्स थे। एक तो थे खुद एडिसन, जोसेफ एडिसन, एक इनके life long friend Richard Steele, जिनके साथ इनकी दोस्ती क्लासमेट के टाइम पर थी, और ये दोस्ती इतनी ज़्यादा बढ़ती गई कि बाद में इन्होंने लिटरेरी लेवल पर कोलैबोरेट करना शुरू कर दिया। और वहाँ से क्वेश्चन जरूर आएगा, उसका वीडियो मैं नेक्स्ट बनाऊंगी, क्योंकि आपको पीरियोडिकल्स के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है कि किन किन पीरियोडिकल्स में इन दोनों राइटर्स ने कोलैबोरेट किया। Fine. Joseph Addison, Steele, Robert Walpole, John Churchill, जो कि ड्यूक ऑफ मार्लबोरो थे, जिनके लिए इन्होंने the campaign dedicate की थी। फिर इन्होंने फिर इस मेंबर में और कौन थे? John Vanbrugh and one more William Congreve. Fine. ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि किटकैट क्लब के मेंबर कौन थे। ये सारे विग सपोर्टर थे, ये भी पूछ लिया जा सकता है, और ये सारे मेंबर्स के आपको नाम याद रखने हैं। अब इन्होंने एडिसन एंड स्टील ने किन किन पीरियोडिकल्स में साथ साथ काम किया है? देखिए, सबसे पहले आई थी the tatler, फिर आई the spectator, और फिर कौन सी आई? फिर आई the guardian. ये तीनों ही पीरियोडिकल से क्वेश्चन कैसे आता है पता है? ये पूछ लिया जाएगा कि कौन सा पीरियोडिकल कब शुरू हुआ, कौन सा पीरियोडिकल कब खत्म हुआ, कितने टाइम तक चला, और ये किस किस टाइम पर पब्लिश होता था, लाइक वीकली होता था या एवरीडे होता था, ये क्वेश्चन आएगा। या फिर ये आएगा बच्चों क्वेश्चन कि ये जो पीरियोडिकल है टैटलर में एडिसन ने कितने ऐसे लिखे, स्टील ने कितने लिखे, स्पेक्टेटर में दोनों के पूछ लिए जाएंगे कि रिचार्ड ने कितने लिखे, रिचार्ड स्टील ने, और एडिसन ने कितने लिखे। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और मैं ऐसा सोच रही हूँ कि इसको नेक्स्ट वीडियो में ही बनाऊं, इसमें ना इंक्लूड करूं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वहां से एक क्वेश्चन तो आपको मिलता ही मिलता है। ठीक है, तब तक के लिए जितना मैंने कराया है उतना आप कीजिए। इसी के साथ साथ हम लोग एम सी क्यू सीरीज भी शुरू हमारी हो रही है, मतलब उसके लगभग मैंने छत्तीस क्लासेस करवा दी हैं, छत्तीस हाँ, थर्टी सिक्स लगभग क्लासेस मैंने करवा दी हैं, तो आपने अगर वो एम सी क्यू सीरीज भी नहीं देखी है तो वो भी जरूर देखना, उसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं और उससे ना आपको काफ़ी क्लैरिटी होगी। और हमारे जो एमसीक्यूज है ना वो साथ साथ चल रहे हैं, जैसे कि आज मैंने जोसेफ एडिसन कराया, आपको एमसीक्यूज भी वही साथ साथ मिल रहे हैं। फाइन। इसी के साथ साथ आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ना मत भूलना, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हो। टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और मैं यहाँ पर भी लिख देती हूँ। देखिए टेलीग्राम पर जैसे ही आप लर्निंग विद पेस लिखेंगे आपको मैं मिल जाऊंगी, और इंस्टाग्राम पर जैसे ही आप Priyankkaa Gauur एट करेंगे वैसे ही आपको मैं मिल जाऊंगी। ठीक है, तो आप दोनों ही ये यूज़र नेम से सर्च करके मुझे ढूंढ सकते हैं, मेरे साथ जुड़ सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पर मुझे डी एम कीजिए इंस्टाग्राम पे, मैं आपको श्योरली आंसर जरूर करूंगी। Thank you so much. This side Priyankkaa Gaur, I wish you all the best, keep learning, bye bye, and please take a moment to subscribe this channel. Thank you.